हम लाते हैं टॉप नियूज, आपके फेवरेट टॉक शोज और अनलिमिटेट इंटर्टेन्मेंट सिर्फ यूट्यूब पर अगर आपने अभी तक हमारे चैनल सब्स्राइब नहीं किया तो अभी सब्स्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटस्ट वीडियो के बारे में आप टेट जानें सब्स्राइब कीजिए और हम आपको लिए चलेंगे आपकी फेवरेट वीडियो की तरफ पाकिस्तान के चप्पे चप्पे से देश्ट गर्दों का खातिमा कर दिया काम्याब जंग अपने वसाइल से लड़ी अमरीका अफगान महाजरीन की बापसी का अमल सुस्त करना चाहता है आलमी बिरादरी हमारे मसाइल की वजुहा समझे वजिर दाखला एहसन अक्बाल का नेक्टा कॉन्फरंट से खिता लाहौर में आग ने पांच अफराद की सांसे छीन ली बरकत मारकेट में बेकरी में आचिछ जदगी बालाई मन्जिल पर सोए पांच अफराद हुएं के बाइस दम घुटने से जांबा हक इमारत में फाइर एलाम मौजूद ना होने का इनकिशाफ पुलीस ने प्लाजा मालिक को गिरिफतार कर लिया नेब रेफरेंसेज नवास शरीफ और मर्यम नवास को आज हाजरी से इस्तस्ना मिल गया वॉल्यम चिन की कॉपिया नेब को नहीं दी गई इस तर्फ वकील सफाई ने देखी जे आईटी ने एवनफिल्ड सर्वे साइड प्लान से मुतालिक मजीद कोई तेखिकात नहीं की वाजिद जिया का बया इस आगडार के खिलाफ आमदन से जायद असासों का रेफरेंस शरीक मुल्जमान पर फर्द जर्म आयद नहो सकी अदम पेशी पर मुल्जम मनसूर रजा रिजवी के नाकाबले जमानत वारंट गिरफतारी जारी समाद पांच एपरिल तक मुल्टवी बरिगारा तामिरात का केस सुप्रीम कोट का कोरिंग नाले के अतराफ गेर कानूनी तामिरात के खिलाफ का रवाई का हुकम दो से तीन हफ़ते में काम ना हुआ तो तारिक फजल चौदरी जमादार होंगे चीज चस्टिस के रेमाक्स समाद कल तक मुल्टवे सुप्रिंग कोट में हज कोटा बढ़ाने के लिए हुकमत की दर्खास खारिज कर भी हाई कोट में सरसच पीसद कोटे को साथ पीसद किया था आशियाना हाउजिंग स्कीम में मुबयना करप्शन साबिक डीजी अल्डिये आहचीमा और दीगर मुल्जमान इहतसाब अदालत में पेश नैब ने मजीद जिसमानी रेमांड की सदा करते पेरी के इंसाफ बड़ी विकेट चुडाने को तयार पंजाब के तीन अरकाने असेमली आज पीटी आइमेश मुलियत का इलाम करेंगे एसें रजाफ प्याना, तरदार शहाब अद्दीन और एहमद शासमेश आहम शक्सियाच शाम आदतों के बाद वादी में मुकमल हर्टाल है आज के रोज कूल, कॉलेजेज और दीगर ताली में अदारे मुकमल तोर पर बंद हैं मकबूजा किश्मीर में भारती जारहियत के खिलाफ दूसरे रोज भी मुकमल तोर पर हर्टाल है वादी के मुक्तलिफ इसों में भारती फॉस ने कर्फ्यू नाफिस कर रखा है जिसकी वज़ा से जो शहरी हैं वो अजियत में मुद्दा हैं भारत जो अपनी रियास्ती देश्टगर्दी का सिलसला जारी रखे हुए है उसके खिलाफ किश्मीर के शहरी अपना इहतजाज रिकॉर्ड करवा रही है मक्मूजा किश्मीर में भारती सिकेरिटी फॉर्सिस के हाथों 17 नوجवानों की सहाधत पर किश्मीरी सरापा इहतजाज वादी में स्कूल, कॉलिजिस और दीगर तारीमी अदारे मुकमल बंढ है जबके सिरी नगर समेट जनूबी हिस्सों में कर्फ्यू ना फिर जाए हुर्यत रहनुमाओं के ऐलान पर भारती मजारिम के खिलाफ शुपईया तक इहतजाजी मार्च होगा कश्मीर मीडिया सर्विस के मताबिक सेद अली गिलानी बीर वाइस उमर फारूक घरों में बदस्तूर नजर बन थे जबकि यासीन मलिक को तीन रोजारे मांट पर सिरी नगर की सेंट्रल जेल भीज़ दिया गया अक्वाम मुतायदा और मुसल्मान मुलकों के तंजीम OIC ने कश्मीरी और फलस्तीनियों पर मजालिम की मजब मत कर दी अक्वाम मुतायदा के जनरल सेकेटरी इंटोनिय गर्टरिस ने इज़ारे तश्वीश करते हुए कहा कि कश्मीर में हो या घज़ा में शेहरियों की हफाज़त होना चाहिए OIC के सेकेटरी जनरल यूसुफ बिन एहमद ने मसला कश्मीर अक्वाम मुतायदा की करारदात के तहट हल करने की जरूरत पर जोर दिया है कश्मीर यूँ और फलस्तिनियों पर होने वाले मसालिम पर अत्वाम मुतायदा के सेकेटरी जनरल अन्टोनियो गोटरेश और OIC के सेकेटरी जनरल यूसफ बिन एहमद भी बोल पड़े न्यूँ यूर्क से जारी बयान में सेकेटरी जनरल गोटरेश ने कहा कश्मीर में हालात देख रहे हैं वो बहुत तश्मीश नाक हैं घजजा के शहरी हूँ या कश्मीर के इनकी हिफाज़त होनी चाहिए सेक्टरी जनरल ने कहा के हलाकतें कहीं भी हों उनकी तहकीकात होनी चाहिए उन्होंने आलमी अदारे के अरकान मुमालिक पर जोर दिया के मसाइल हल करने के लिए रास्ते तलाश करे OIC के सेक्टरी जनरल यूसफ बिन एहमद ने कहा आलमी बरादरी मसले किश्मीर का पुरमन हल निकालने के लिए अपना किरदार अदा करे उन्होंने भारत पर जोर दिया कि वो फैक्ट फाइंडिंग मिशन को किश्मीर जाने की अजास्त दे उन्होंने किश्मीरी अवाम से यक जेती और जख्मियों की जल से हथ्याबी के लिए नेक खाइशाट का इसहार किया हुरियत रानुमा यासीन मलिक की अहलिया मिशाल मलिक का कहना है कि कश्मीर में हमें सिर्फ लाशे ही मिल रही है उन्होंने कहा के भारती फौज लाशों को भी मस्क कर रही है कश्मीरी कौम की आजादी के लिए कुर्बान या दें मिशाल मलक जो इस से पहले भी कई बार सामने आ चुकी है आवाज बलंड कर चुकी है मकबूज अवादी में मदाल इनकी खिलाफ एक दफ़ा फिर से उनका स्टेटमेंट हालिया लहर पर सामने आया है उनका कहना है के कश्मीर में हमें सिर्फ लाशे मिल रही है भारती फौज लाशों को भी मस्क कर रही है आज के दिन थर्ड एपरिल आ गया है दो दिन से उपर हो गया है हमें सिर्फ लाशे ही बितंगे चाहे वो हमारे छोटे बच्चों की हों चाहे बुजर्गों की हो चाहे हमारे नौजवानों की हो जितनों की भी फुटेज और तस्वीरे आर ही है आप देख लेए कि सारे जितने भी हमारे शहीरों है उनके चेरों पे एक मस्कुराहट है क्योंकि अल्ला ने उनके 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 उ सद्दू से 10 अफराद हलाक और 75 जखमी हो गए मुदी सरकार अकलियत कुछ पॉलिसी पर कार बंग नई दिली समयत कई शेहरों में अपने हक के लिए आवाज बलंद करने वाले निचली जात के हिंदू को खून में नहला दिया गया मधिया परदेश में पुलिस ने खवातीन पर लाटियां बरसा दी और चार मुझाहरीन को मौत के घाट उतार दिया गया जैपू, लुधियाना, अमरिट सर और अहमदवाद में भी पूरत शद्द्द मुझाहरे हुए कई शहरों में ट्रेने रोक दी गए जाहरों का सिलसला उस वक शुरू हुआ जब गुझाश्टा माँ भारती सुप्रीम कोट ने अकलियतों के खिलाव जराइम की सजा में कमी का फैसला किया था आगे बरताब को बताएं के लहौर में अफसोसनाक साने हा पेश आया बरकत मार्किट में बेकरी में आचिज़द की उपरी मंजिल पर सोए पांच अफराद हुएं के बाइस दम गुटने से जहां बहुक हो गए शौर्ट सरकिट के बाइस लगने वाली ये आग पर काबू पा लिया गया इसी पर रिपोर्ट करें गुफरान चुखताई लहौर में आग ने सब राख कर दिया पांच जिन्दियां भी शोलों की नजर हो गई बरकत मारकीट की बेकरी में सुबह साड़े छे बजे अचानक आग भड़क उठी जिसने देखते ही देखते पूरी अमारत को अपनी लपेट में ले लिया आतश द्रद्गी के नतीजे में पांच अफराद जांबहग और मतदद जखमी हो गए हाथसे की इतला मिलते ही फाइर बिर्गेड और रेस्क्यू टीमें जाए हाथसा पर पहुंची और प्लाजिब में फंसे अफराद को बाहर निकाला रेस्क्यू एलकारों का कहना था किना था कि पांच अफराद धुएं के बाइस दम गुटने से जांबहग होए जांबहग कोने वालों में 15 साला श्कील, 30 साला तालिब, 25 साला शहबाज और 40 साला शाहिद शामिल है वाक्या में जांबहग एक शक्स की ताहल शनाखत नहीं हो सकी रेस्क्यू हकाम के मताबिक अमारत में फाइर अलारम मुझूद ही नहीं था ग्राउंड फ्लोर पर आग का किसी को पता ही ना चल सका पलिस ने पलाजा मालक अलीम को गिरफतार का लिया पलीसो काम का कहना है कि जांबह कफराद को बाहर आने का रास्ता ना मिल सका जिसकी वैसे हलाकते हुई दूसरी चानल वजीरला पंजाब शेबाश निन्होंने वाके की रिपोर्ट तलब करते हुए तहकिकात का हुकम दे दिया है साथी रिपोर्टर खुरम अबास के साथ गुफरान चुक्ताई दुनिया नियूस लाहर खबर लाहर से जहां पर बरकत मारकेट के लाके में एक बेकरी में आग भुजाने के आलाद खराब होने का इनकिशाफ हुआ है इस अमारत में एमरजनसी एक्जिट के लिए भी कोई रास्ता नहीं था आग लगने से अमारत में धुआ बरातों वहां पर मौजूद अफराद को निकलने का रास्ता ना मिल सका गवानीन की खिलाफ वर्जी ने पांच जिंदगियों का चराख गुल कर दिया मजीद इसी बारे में जानते हैं हमारे नुमाइंदे सुहिल कैसर की रिपोर्ट में हमारे साथ मौजूद है हमारे नुमाइंदे सुहिल कैसर उन से इस बारे में मजीद जानते हैं बताईएगा अब तो आग बुच चुकी है कूलिंग आमल भी मुकमल हो चुका है लेकिन क्या पता चला है कौन कौन से गवानीं थे जिनकी खिलाफ वर्जी हुई जिसकी वज़ा से पाच जिन्दगियां चली गए देङें शेयर में बलंडो बाला जो इमारते हैं उनकी रदाद में तो बेपना इचानी चला जारा है और यह तरक्यी की इलामत भी समझा जाता है लेकिन इन बलंडो बाला इमारतों में क्या क्या अफری tuck पल रहे हैं उसका एक अंदाजा उसकी मिसाल एक मरतबा फिर आज बरकत माकेट में सामने आई जब ये एक साथ आठ मनजला पलाजा की एक बेकरी में आग बढ़की और जब बाग बढ़की तो यहां पर मौजूद सक्यूरिटी गार ने पहले खुद उसको अपने तोर पर बुजाने की कोशिश की जब काबू ना पासका तो डबल वन डबल टू को इतला की लेकिन उनके आने तक पूरी अमारत में धुआ बर चुका था और अनफार्चनेटली यहां पर कुछ फायर सेफटी आला तो मौजूद थे लेकिन झाल तो शायर सेनली आला तो मौजद थे लेकिन